हुआ यूं सम्राट अशोक ने कलिंग पर हमला किया कलिंग जो वर्दमान में उडिसा के नाम से जाना आता है ओलिशा अब हो गया उडिशा उसे कलिंग काई आता तो ऊसका राजा था फैरना अब राज्य विस्तार करना था इसे लिए सम्राट अशोक ने वहां आकुमर गिया और आकुमर इतना भयानक था इतना खुंभार आकुमर था कि वहां सब को निश्टे नाबूत कर दिया गया जितने सैनिक से सारे सैनिक मार दिये गया लेकिन उस नरसंगहार के बाद एक उतकंठा सम्राठ अशोक के मन में रही वो क्या कर रहे है पत्नी विदू विदूशा के साथ सम्राठ अशोक है क्या कह रहे हैं सम्राठ अशोक है विदूशा न जाने क्यों मेरे हिर्दे में वो नश्टर जैसे शूल बनका चुह रही है मेरी आँखों में जैसे उन पहनों के भाईयों के कटे में सर दिखाई दे थे जब भी मैं महसूस करता हूँ तो कलेजे में आग लग जाती है कि मुझे दिखाई दे रहा है कि मैंने ना जाने कितनी माताओं के बेटों की गर्दने उडा दे मेरे हिर्दे की गहराईयों में वो दुख व्याबक रूप से भता जा रहा है विदूशा मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं क्या करूँ जैसे ये व्याकुलवन कहीं धूब मर जाने को कर रहा है मुझे समझ नहीं आता विदूशा मैं क्या कर अभी वारतला विदूशा के साथ चल रहा है समराट अशोक विदूशा ने अपने हिर्दे से लगाते हुए समराट को कहा हे चक्रवर्ती समराट मैंने आपको कभी भी इस तहें से व्याकुल नहीं देखा नहीं देखा मैंने तुम्हें कभी भी इस तरह से व्यधित होते हुए मैंने कभी भी नहीं पाया कि इस तरह से आपके नित्रों से अश्रूधारा इस तरह से पह रही होगी आज वो चक्रवर्ती प्रियदर्शी समराट अशोक जैसे तूच चुपा मेरे सामने जो महापुरुष खड़ा है वो प्रियदर्शी समराट अशोक नहीं है जिसकी तलवार हमेशा खून मांगती ये वो समराट अशोक नहीं है मुझे तो कहीं ऐसा प्रतीत होता है कि ये तो कहीं न कहीं करूगा मैत्री और पंधुता से भरा हुआ लबालब हिर्दे है जो प्रियदर्शी समराट अशोक के रूप में मुझे यहां आग दिखाई पड़ा है अभी दोनों की बातों के बीचों में अचानक महल के बाहर से आवाज आती है हेश समराट अशोक अपने आप को प्रियदर्शी कहता है अपने आप को चत्रवर्टी कहता है बहारा देख राजा खेरनार की पुत्री आज बदबा तेरे सामने तुसे युद्ध के लिए तु इम्मत है को बहारा बहारा राजम क्या अपनी मा के याचल में जाकर के छुप गया है क्या तेरे में इतनी भी शक्ति बाकी नहीं बची कि तु एक महिला का सामना कर सके इधर देख बूढ़ी महिलाओं की सेना लेकर के मैं आज तेरे सामने आड़टी हूं और इधर यह बा युवा महिलाओं की सेना है जो तुझसे युद्ध करने आई है तुझ में हिम्मत है तो बाहर आ और आकर मुझसे युद्ध कर यह वाली बात समराटशोग के गानों में गई सम्राट शोग बाहर है आके देखा कि एक महिला चीख रही है एक महिला चिला रही है और वो और कोई नहीं कलिंग के राजा खैरनार की पुक्री पद्मा है पद्मा चिला चिला करके कह रही है कि सम्राट शोग आओ और आकर मुझसे युद्र करो संप्राट अशों कब सामने आते हैं पद्राट एक इस्त्री संप्राट अशों के सामने सीनत कान के खड़ी क्या तू नहीं जानती कि मेरे एक इशारे पर मेरे सैनिक तुझे कारागार की काल कोठरी में डाल देंगे और तेरे बाकी के तमाम उम्र कारागार की काल कोठरी में गटेगी क्या तू इसे नहीं समझती अरे राजन ये कीदण भप्तिया किसी जोर को देना मैं राजा खेरनार की पुत्री पद्मा कुझे युद्ध के लिए ललकारती हूँ आ और मुसे युद्ध कर इस्त्री और युद्ध संभो नहीं पदमा जा घर लोट जा चली जा क्योंकि मेरा घर्म इस्त्री के ऊपर अस्त्र शस्त्र उठाने का अधिकार नहीं देता जा पदमा जा लोट जा लेकिन पदमा अपनी स्तिपी पर अड़ी रही। पदमा की जिद्धीपन को देख करके राजा धीरे-धीरे पेखलने लगा। बीच में विदूशा आई। विदूशा ने पदमा को समझाया। पदमा को कीसे तरह से भेजा। सम्राट अशोक से कहा हे प्रियदर्शी सम्राट अशोक आज राजधानी में पुझ्य भिक्षु मुगाली पुत्तिस आए हुए हैं मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारे हिर्द देखी वे था वहां जाकर शाम तो हो सकती है तब विधूशा सम्राठ अशोग को भिकु मुगाली पुत्व के पास ले गई और वहा जाकर के उन्होंने अपनी तलवार को त्यागा और भिकु मुगाली पुत्व के चणों में नघमस्तक होने के बार उन्होंने बुद्ग के धम को अंगिकार किया पूरे विश्व को शांति का संदेज दिया मैत्री का संदेज दिया भाईचारी का संदेज दिया इस तरह से वो दिन जिस दिन बुद्ट का धमंगी कार किया गया था वो था अश्मिन महा के शुक्लपक्ष की दश्मीत थी जिसे हिंदू ने दशहरा बना दिया मैं उमीद कर रहा हूँ कि यह कहानी लोगों तक पहुँचे इनी शब्दों के साथ मैं सतेश अपनी बात को यहीं विराम देता हूँ आप सभी का मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत साथ हुआ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूतें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले